अब देखिए बेसिक्स ऑफ kinematics में अगर अपन बात करें तो आगे आता है equation of motion by integral calculus, ठीक है, equation of motion by integral calculus. हम इक्वेशन ऑफ मोशन मतलब कि v equal to u plus a t, ठीक है, s is equal to u t plus half a t square और v square is equal to u square plus two a s को डिराइव करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, इंटीग्रल कैलकुलस के थ्रू इसको हमको फाइंड आउट करना है। तो मैं यहाँ पे सब चीज़ें बता देता हूँ कि <clears throat> u जो है ऑब्जेक्ट की कौन सी वेलोसिटी है, इट इज इनिशियल वेलोसिटी, कि जब कोई ऑब्जेक्ट चलना स्टार्ट करेगा तो वो वेलोसिटी हम इनिशियल वेलोसिटी से डिनोट करेंगे, डिनोट की जाएगी u से। छोटी क्लासेस में पढ़ा होगा नाइन्थ में। वैसे v जो है हमारी कौन सी वेलोसिटी है, it is known as final velocity, ये हमारी क्या कहलाएगी, फाइनल वेलोसिटी कहलाएगी। और a हमारा क्या होगा, एक्सेलरेशन, ठीक है। S हमारा क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट, S हमारा कहलाएगा डिस्प्लेसमेंट, और t जो है वो हो जाएगा आपका टाइम, ठीक है। इस तरह से अपने को डिनोट करना है, ठीक है। अब अगर अपन मान लीजिए कि एक्सेलरेशन की बात करें तो as we know that acceleration जो होता है वो होता है rate of change of velocity with respect to time t, ठीक है। अगर वेलोसिटी टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज होगी तो वही तो एक्सेलरेशन कहलाएगा। तो यहाँ पे अगर अपन देखें तो इसको मैं ऐसा भी लिख सकता हूं कि dv को इधर लिख दिया और ये dt को इस a के पास में भेज दिया, तो ये बन जाएगा a dt, ठीक है। अब अगर ऑब्जेक्ट जो है, ठीक है, अगर ऑब्जेक्ट जो है वो मूव कर रहा है, मतलब अगर अपन देखें तो कहां से कहां तक मूव कर रहा है, वो मूव कर रहा है जीरो से टाइम टी के रिस्पेक्ट में, मतलब जीरो से टाइम टी तक वो क्या करेगा, मूव करेगा। और मूव करते वक्त उसकी इनिशियल वेलोसिटी अपन कितनी मान लेंगे ऑब्जेक्ट की, u, और फाइनल वेलोसिटी कितनी मान लेंगे, v, ठीक है। कि हमने माना कि अगर कोई ऑब्जेक्ट है जो इनिशियल टाइम कितना ले रहा है, जीरो, ठीक है, और फाइनल टाइम ले रहा है टी, तो ये इसकी लोअर लिमिट और ये इसकी क्या हो जाएगी, अपर लिमिट, ठीक है। और यहाँ पर हम क्या ले रहे हैं, इनिशियल वेलोसिटी ले रहे हैं u और फाइनल वेलोसिटी ले रहे हैं v। तो यदि हम इंटीग्रेशन के फॉर्मूले पे चलें तो आप लोग अगर जानते हो कि x की पावर n का dx के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन करें तो वो होता है x की पावर n प्लस वन अपॉन में n प्लस वन, ये इंटीग्रेशन होगा। तो उसको देखते हुए यहाँ पे अगर हम देखें तो u से v में अगर हम देखें v का हमको कोई कंपोनेंट लेके आना है, मतलब कोई फंक्शन लेके आना है, तो वो हो जाएगा v की पावर जीरो, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है वन, तो मैंने लिख दिया उसको v की पावर जीरो, यहाँ आ जाएगा dv, ठीक है। और यहाँ पे a constant है तो बाहर आ जाएगा, अंदर बैठा है वन, तो उसे भी हम t के टर्म्स में लिखेंगे क्योंकि यहाँ पे t का फंक्शन है आप देख रहे हैं, और यहाँ पे v का था, तो यहाँ पे ये आ जाएगा हमारे पास में dt, ठीक है। अब इतना होने पर मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, t की पावर जीरो। इसको अगर इस फॉर्मूले से करूं तो हमारे पास में कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा v की पावर जीरो प्लस वन अपॉन में जीरो प्लस वन। लिमिट कहां से कहां तक आएगी, u से v तक, ठीक है, is equals to ये आ जाएगा a, ये हो जाएगा हमारे पास में t की पावर जीरो प्लस वन अपॉन में जीरो प्लस वन, ठीक है। और लिमिट कहां से कहां तक होगी, जीरो से t तक, ठीक है। देखिए इसे सॉल्व करेंगे तो आपको दिख रहा है यहाँ पे केवल v बचेगा, यहाँ पे क्या बचेगा, केवल v बचेगा। जीरो प्लस वन वन ही होता है, जीरो प्लस वन वन होता है, पावर में भी वन आएगी, यहाँ पे भी पावर में वन आएगा। तो पहले हम क्या रखेंगे, v की जगह पे अपर लिमिट और फिर रखेंगे माइनस लोअर लिमिट जो कितनी है u, तो ये आ गया v minus u। a हमारे पास में चल रहा है, पहले हम क्या रखेंगे अपर लिमिट और लोअर लिमिट हमारे पास में कितनी है जीरो, तो ये आ गया t minus zero. तो ये हमारे पास में आ जाएगा v is equal to, ठीक है, माइनस का u उधर जाके क्या का हो जाएगा, प्लस का u plus का a t। तो this is our equation number first. ये हमारी कौन सी इक्वेशन आई है, फर्स्ट इक्वेशन आई है, किससे, इंटीग्रल कैलकुलस की हेल्प से। तो ये जो मेथड है आप लोगों ने जो पढ़ी थी नाइन्थ में, that is graphical method. तो ग्राफिकल मेथड तो हम जानते हैं, लेकिन इंटीग्रल कैलकुलस के थ्रू हम फर्स्ट इक्वेशन को कैसे डिराइव करते हैं वो अभी हमने देखा। ओके, अब देखिए फर्स्ट इक्वेशन को जैसा हमने डिराइव किया काय से, एक्सेलरेशन से। So we will find out the second equation by the help of velocity. अब as we know that velocity is equals to क्या होता है, rate of change of displacement with respect to time t, ठीक है, कि जब डिस्प्लेसमेंट टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज होगा so it will give us the velocity, वो हमें क्या दे देगा, वेलोसिटी दे देगा। तो यहाँ पे अगर हम dx find out करें तो वो कितना आ जाएगा, ये dt उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा vdt, ठीक है। And as we know that, हम क्या जानते हैं कि v equal to क्या होता है, u plus A T होता है। तो अगर उसको इस यहाँ पे पुटअप किया जाए तो पुटअप करने पे dx is equal to हमारे पास में कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा u plus A T और बाहर चलेगा फिर dt, ठीक है। अब यहाँ पे फंक्शन x का है और यहाँ पे फंक्शन जो है t का है, तो समझिएगा बात को। इनिशियल कोई ऑब्जेक्ट है, उसकी इनिशियल पोजीशन अपन ने ले ली x not और फाइनल पोजीशन ले ली x, ठीक है। इनिशियल पोजीशन है x not, final position है x। Initial position पे जो टाइम है वो ले लिया गया है जीरो और फाइनल टाइम जो है वो ले लिया गया है t, ठीक है। तो उसको देखते हुए अगर हम फिर से इंटीग्रल कैलकुलस की हेल्प लें तो लेने पर यहाँ पर ये जो है एक्स not से ये आ जाएगा एक्स तक, हम इंटीग्रेट करेंगे dx, और यहाँ पे इंटीग्रेट होगा t के रिस्पेक्ट में, तो ये आ जाएगा जीरो से t और u plus a t d t आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अगर अपन इसको इंटीग्रेट करें तो वही जो फॉर्मूला लास्ट टाइम मैंने आप लोगों को बताया था, जो क्या होता है कि x की पावर n dx का अगर हम इंटीग्रेशन देखें तो होता है x की power n plus one upon में n plus one. अब यहाँ कोई फंक्शन बैठा हुआ नहीं है तो बैठाना पड़ेगा भाई साहब, तो x की पावर जीरो dx, क्योंकि किसी की पावर जीरो रहेगी तो उसकी वैल्यू कितनी रहती है वन। कहाँ से कहाँ तक लिमिट आ गई, एक्स not से x तक आ गई, ठीक है। और यहाँ पे u तो बाहर आ जाएगा, कांस्टेंट है t के रिस्पेक्ट में, तो u आ गया बाहर, ठीक है। और अंदर जो है जीरो से t, यहाँ पे लिख देंगे t की पावर जीरो dt, ठीक है। ये t और अंदर जाएगा, एक्सेलरेशन कहाँ आ जाएगा बाहर, ठीक है, एक्सेलरेशन आ जाएगा बाहर और लिमिट आ जाएगी t की पावर जीरो, ठीक है। मतलब, अ, मैंने यहाँ पे फंक्शन क्या ले लिया, t था तो t की पावर वन ऑलरेडी बैठा हुआ है, और यहाँ पे ले लेंगे जीरो से t तक और यहाँ लिख देते हैं हम dt, ठीक है। ये हमने पूरा इसको प्रॉपर बना लिया है, ठीक है, अरेंज कर दिया। अब अरेंज करने के बाद में इसको सॉल्व करेंगे तो वहां पे फॉर्मूला लगाया जाएगा, तो वो हो जाएगा x की पावर जीरो प्लस वन अपॉन में जीरो प्लस वन। लिमिट कहां से कहां तक आएगी, लिमिट आएगी एक्स not से x तक, ठीक है, is equal to you, यहां पे आ जाएगा ये t की पावर जीरो प्लस वन अपॉन में जीरो प्लस वन, ठीक है। लिमिट कहां से कहां तक आ जाएगी, जीरो से t तक, ठीक है। यहां पे आ जाएगा a, limit आ जाएगी t की पावर वन प्लस वन अपॉन में वन प्लस वन, लिमिट कहां से कहां तक आएगी, लिमिट आएगी जीरो से t तक, ठीक है। ये हमने लिख लिया। तो यहाँ पे हम देखिए ये x ही रहेगा, बचेगा, ठीक है। तो x की जगह पे पहले मैंने रखी अपर लिमिट, माइनस मैंने क्या रखी लोअर लिमिट, ठीक है। फिर आया मेरे पास में u, ठीक है। यहाँ पे ये कितना हो जाएगा, upper limit minus lower limit, क्योंकि अपर लिमिट है t, lower limit है जीरो, केवल t बचेगा यहाँ पे, ठीक है।
A. अब देखिए बात ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे t की पावर जीरो मतलब वन नहीं है, अब t की पावर टू आ गया है, तो t की पावर कितना हो जाएगा टू। तो पहले रखेंगे upper limit t square by two, क्योंकि यहाँ पे ये वन प्लस वन क्या बन जाएगा टू, और minus lower limit zero square by two, ठीक है, ये हमारे पास में आएगा। तो x minus x naught, final position minus initial position होता है डिस्प्लेसमेंट s, ठीक है, ये आ जाएगा मेरे पास में ut प्लस यहाँ पे इसको अगर आप देखें तो ये हाफ ए टी स्क्वायर दिख रहा है हमको, तो that, that will be half A T square. तो ये हमने क्या फाइंड आउट करी, this is the second equation by the help of integral calculus. तो इसको आपको ध्यान रखना है कि ये आपने कैसे फाइंड आउट किया है, वेलोसिटी से फाइंड आउट किया है। ओके, अब देखिए थर्ड इक्वेशन पे आते हैं। थर्ड इक्वेशन है v square is equal to U square plus two A S. Again हमको जाना है एक्सेलरेशन पे, तो एज we know that, हम जानते हैं कि एक्सेलरेशन क्या होता है, dv by D T. लेकिन अब हमको यहाँ पे कुछ चेंजेस करने होंगे, तो करने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि dv by D T को क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ, dv by D T, और मैंने यहाँ पे क्या करा, dx से मल्टीप्लाई और dx से क्या कर दिया, डिवाइड। अब मैं आपको बताता हूँ मैंने ऐसा क्यों किया। मैंने इसलिए ऐसा किया क्योंकि मुझे चाहिए डिस्प्लेसमेंट s, और उसको लाने के लिए मैंने यहाँ पे क्या करा, देखिए अगर आप देखेंगे ध्यान से तो यहाँ पे ये जो चीज़ है dx by D T, displacement जब टाइम के रिस्पेक्ट में क्या करेगा, चेंज होगा या वेरी करेगा, तो वेरी करने पर वो हमको क्या दे देगा, वेलोसिटी दे देगा, ये हम जानते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास में क्या आ जाएगा, a, इसकी जगह पे हम क्या लिख देंगे, v लिख देंगे, और ये dv by dx यहीं बैठा हुआ है। अब ये dx कहाँ चला गया, इस a के पास में चला गया, तो ये बन गया dx, और यहाँ हमारे पास में क्या आ गया, v dv, ठीक है, ये हमको ध्यान रखना है। अब फिर वही बात आती है कि हम यहाँ पे देख रहे हैं इनिशियल कितना है x, मतलब सॉरी फंक्शन कितना है x, और यहाँ पे फंक्शन किसका है v का। तो हमको अगर उसकी इनिशियल पोजीशन देखें तो कितनी लेंगे x not, और फाइनल पोजीशन कितनी होगी x, इनिशियल वेलोसिटी कितनी होगी u, फाइनल पोजीशन कितनी होगी v। ये हमने देखा। तो देखने पर यदि हम इसको इंटीग्रेट करें तो इंटीग्रेट करने पर ये कहाँ से कहाँ तक इंटीग्रेट होगा, एक्स नॉट से एक्स तक, यहाँ आ जाएगा ए डी एक्स, ठीक है, और यहाँ पे हो जाएगा इनिशियल u से फाइनल v तक, तो ये आ जाएगा हमारे पास में v डी वी, ठीक है। अब यहाँ पे a जो है वो कांस्टेंट है, तो कहाँ आ गया हमारे पास में, बाहर आ गया, ठीक है। फिर वही बात आती है कि फंक्शन क्या हो जाएगा एक्स नॉट, और यहाँ हो जाएगा एक्स नॉट से देखो ये x की पावर जीरो लिखा है, क्यों लिखा है, यहाँ पे वन बचेगा इसलिए उसको मैंने लिख दिया x की पावर जीरो, लिमिट आ गई एक्स नॉट से x तक dx, ठीक है, इज इक्वल टू, यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, v की पावर वन है तो उसको इंटीग्रेट कर देंगे, इसको एक और बार लिख देते हैं u से v तक v dv। अब देखिए यहाँ पे अगर हम देखें तो a ये हो जाएगा इंटीग्रेट जीरो से प्लस वन अपॉन में जीरो प्लस वन, ठीक है, लिमिट कहाँ से कहाँ तक आएगी, एक्स नॉट से एक्स तक, इज इक्वल्स टू, यहाँ पे अपन अगर देखें तो ये कितना आ जाएगा, v की पावर वन है तो v की पावर कितना आ जाएगा, वन प्लस वन अपॉन में वन प्लस वन, लिमिट कहाँ से कहाँ तक आएगी, ये आ जाएगी u से v तक। अब देखिए यहाँ पे a, ठीक है, यहाँ पे ये बचा x, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, ये बचेगा x, यहाँ पे आ जाएगा माइनस का एक्स नॉट, अपर लिमिट रखी पहले, फिर रखी lower limit, is equals to, ये हो जाएगा v square by two, limit कहाँ से कहाँ तक आएगी, u से v तक, ठीक है। अब देखिए ये हमारे पास में क्या हो जाएगा, ये फाइनल माइनस इनिशियल क्या कहलाता है, displacement s is equal to, ठीक है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, पहले रखी अपर लिमिट, माइनस आ जाएगी लोअर लिमिट, एलसीएम ले लेंगे टू आएगा, तो ये हो जाएगा एलसीएम लेने पर v square minus u square upon में टू, ये टू इधर आके क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई, तो v square minus u square is equal to two a s, और ये हो जाएगा v square is equal to u square plus two s. So this is the required third equation. So इसी तरह से हमको ध्यान रखना है कि तीनों इक्वेशन को डिराइव करने के लिए फर्स्ट इक्वेशन जो होती है उसमें हम एक्सेलरेशन की हेल्प लेते हैं, दूसरी इक्वेशन जो होती है उसमें हम वेलोसिटी को इंटीग्रेट करते हैं, और तीसरी इक्वेशन जो होती है अगेन हम एक्सेलरेशन की हेल्प से, ठीक है, हम क्या फाइंड आउट करते हैं, dx by dt से वेलोसिटी फाइंड आउट करते हैं और फिर उसको आगे हम डिराइव करते हैं, तो उससे हमको क्या मिल जाती है, थर्ड इक्वेशन मिल जाती है। So this is about the three equations of motion, that is first v equal to u plus a t, s is equal to u t plus half a t square, and the third one is v square is equal to u square plus two s. Okay.